नमस्कार दोस्तों, 8 अप्रैल और 8 अप्रैल को फिर से एक बार मैं अपने चैनल पे आलोक इंडस्ट्री का जो डेटा लेके आया हूँ, उस डेटा के हिसाब से हम लोग जानेंगे कि इस स्टॉक पे अभी और कितने UPPER CIRCUIT लगेंगे। तो फ़िलहाल मैं हर दिन मैंने एक डिस्कशन किया था अपने पिछले वीडियो पे कि क्या आपको डेली बेसिस पे इस स्टॉक पे अपडेट्स चाहिए, तो बहुत सारे कमेंट्स आए जिसके वजह से ये वीडियो मैं कंपोज कर रहा हूँ। देखिए, डेटा के अकॉर्डिंगली अगर देखा जाए तो आज इसमें 16 लाख की ट्रेडिंग हुई है, सोलह लाख अंठानवे हज़ार सात सौ शेयर्स की ट्रेडिंग हुई है और लगभग एमओज जो लगे हुए हैं अभी इस स्टॉक पे वो ग्यारह लाख बारह हज़ार चार सौ अस्सी शेयर्स की बिड अभी भी बाइंग साइड पे गिरी हुई है। तो इस हिसाब से अगर देखा जाए तो स्टॉक पे ट्रेडिंग काफ़ी ह्यूज अमाउंट पे हो रही है। जब इस पे लोअर सर्किट लग रहा था दोस्तों, तब इस स्टॉक पे लगभग 3 से 4 लाख की ट्रेडिंग होती थी, बट अभी जब बाइंग साइड पे है तब इस स्टॉक पे अभी 16 लाख 17 लाख की ट्रेडिंग हो रही है, जो कि एक अच्छा साइन है क्योंकि वॉल्यूम काफ़ी काफ़ी ज़्यादा इस स्टॉक पे बन रहा। आने वाले टाइम के लिए ये काफ़ी पॉजिटिव रोल प्ले करेगी इस स्टॉक के लिए। साथ ही अगर ट्रेडिंग की बात करें तो देखिए जितने शेयर्स ट्रेड हुए टोटल के टोटल शेयर्स यहाँ पे डिलीवर्ड हुए हैं, जो कि यहाँ पे स्क्रीन पे आप देख पा रहे हैं। तो कितने मात्रा में इस स्टॉक पे माल उठाया जा रहा है, ये तो थी ऑफ मार्केट डेटा। जब स्टॉक मार्केट क्लोज हो चुका उसके बाद का डेटा है ये, आप देख लीजिए ये डेटा कब का है। आप टाइमिंग देखिए, डेट देखिए, तीन बज के उनसठ मिनट, लगभग चार बज चुके हैं। तो ये डेटा जो आया ये off market data, but on जब मार्केट लाइव था उस समय मैंने फिर इस एनएसई के वेबसाइट पे विजिट करके इस डेटा को स्क्रीनशॉट करके रखे रखा है और आप देखते ही चौंकिएगा क्योंकि पिछले दिन से भी ज़्यादा बायर्स इस स्टॉक पे मौजूद थे। मैं अभी आपको लिए चलता हूँ इस स्क्रीनशॉट पे दिखाने की कोशिश करूँगा और वहीं से आ, कुछ डेटा के हिसाब से पता करने की कोशिश करूँगा कि इस स्टॉक पे अभी और कितने UPPER CIRCUIT लग सकता, क्योंकि एज मैक्सिमम आपको प्रॉफिट कराना है इस स्टॉक पे तो आपको इस डेटा के माध्यम से ही जाना होगा। और मेरी ये पूरी कोशिश रहेगी कि आपको मैक्सिमम प्राइस पे जाके प्रॉफिट बुकिंग करने का मौका मिले हमारे वीडियो के माध्यम से। प्रॉफिट बुकिंग करने का मौका का मतलब होता है कि हो सकता है उस जगह से फिर ये स्टॉक और नीचे आए, तो आप अगर माल को बेच के हल्का होके रहिएगा तो आप नीचे के लेवल्स पे इस स्टॉक को फिर से उठा सकते हैं। तो ये एक काफ़ी अच्छी स्ट्रेटेजी हो सकती है इस स्टॉक के लिए। तो चलिए मैं स्क्रीनशॉट पे चलता हूँ। देखिए मैंने जो स्क्रीनशॉट करके रखा हो एनएसई के वेबसाइट की स्क्रीनशॉट है, क्योंकि मैं जब ज़ेरोधा के।
ज़ेरोधा के प्लेटफॉर्म का स्क्रीनशॉट करके रखा तो काफ़ी सारे लोगों को देखने में और समझने में प्रॉब्लम हो रही थी। तो मैंने आज B S N S C का ही वेबसाइट पे जाके इसका स्क्रीनशॉट किया। देखिए स्क्रीनशॉट करने का टाइमिंग था दस बज के तीस मिनट, आप जैसे टाइमिंग यहाँ पे देख पा रहे होंगे। डेट आज ही का है, तो इसमें किसी तरह की कोई फेक बात नहीं है। इस चीज़ का प्रूफ दिखाता हूँ मैं, इसीलिए मैं अपने वीडियोस पे सारे कंटेंट आपको विजुअल करवाता हूँ, ना कि ऑडियो से वर्बल आपको बताता हूँ। सारी चीज़ें मैं विजुअल करने की कोशिश करता हूँ। देखिए चार रुपये सत्तर पैसे पे ट्रेड कर रहा है स्टॉक, और आप ट्रेडिंग का बिड्स देखिए बाई साइड पे एक करोड़ पैंतीस लाख पाँच सौ छप्पन शेयर, और उस समय जो ट्रेडेड वॉल्यूम था वो दो लाख सोलह हज़ार का था। तो आप सोचिए पूरे दिन में बाई सेल हुआ है इस स्टॉक पे, ऐसा नहीं कि सर्किट पे ही रहा। आप देखिए दो लाख दो लाख सोलह हज़ार शेयर से उस समय तक ट्रेड हुए थे एक बजे, सॉरी साढ़े दस बजे तक। और अभी आपने जो मार्केट क्लोज होने के बाद देखा सोलह लाख अंठानवे हज़ार के आसपास में लगभग सत्रह लाख की शेयर्स की ट्रेडिंग हो चुकी थी। तो कहीं ना कहीं माल बिक रहा और माल बाई भी हो रहा। अभी हम लोग देखने की कोशिश करेंगे कि इस स्टॉक पे देखिए एक करोड़ छियालीस लाख चौहत्तर हज़ार पाँच सौ पचपन शेयर्स उस समय मार्केट में गिरे हुए थे कि हमें बाई करना है, हमें बाई करना है, हमें बाई करना है, ऐसी भीड़ लगी हुई थी। तो कल आपने देखा होगा, अगर हमारा पिछला वीडियो तो आपने देखा होगा कि कल जो था एनएससी पे एक लाख अट्ठाईस हज़ार सॉरी एक करोड़ अट्ठाईस लाख के आसपास में शेयर्स के बिड पड़े हुए थे। तो कल से भी ज़्यादा बिड्स आज गिरे हुए हैं, एक करोड़ छियालीस लाख चौहत्तर हज़ार पाँच सौ पचपन। इतने लोग इस पर्टिकुलर प्राइस पे इस स्टॉक को बाइंग करने के लिए खड़े हुए हैं। अगर सत्रह लाख के हिसाब से भी अगर देखा जाए कि सत्रह लाख की पूरी ट्रेडिंग हो रही है, that means इस स्टॉक को सत्रह लाख लोगों ने बेचा होगा, तभी आज सत्रह लाख लोगों ने इसे बाइंग किया होगा। तो सत्रह लाख के हिसाब से भी अगर देखा जाए तो इसमें अभी और कितना आपको लगभग छः से सात UPPER CIRCUIT नज़र आ रहा है, क्योंकि सत्रह लाख को अगर एक करोड़ छियालीस लाख से डिवाइड करेंगे तो आप खुद ही कैलकुलेट कर लीजिएगा, अप्रॉक्सीमेटली सात से सात से आठ का रेशियो आएगा। तो सात से आठ UPPER CIRCUIT तो ऐसे ही नज़र आ रहा। अभी डेटा फिर बताएगा आगे कि कितने शेयर्स की ट्रेडिंग हो रही है और कितने शेयर्स पेंडिंग पे लग रहे हैं। इससे आपको आकलन होगा कि स्टॉक अभी और UPPER CIRCUIT लगाएगा। इससे आपको डरने की जो प्रॉब्लम है कि स्टॉक पता नहीं कहाँ तक जाएगा, फिर लोअर सर्किट लगाएगा, ये ख़त्म हो जाएगी। इसीलिए मैं वीडियो के माध्यम से हो आप सभी को ये डेटा के हिसाब से एक मोटा-मोटा अनुमान बता सकता हूँ और बताने की कोशिश करूँगा कि स्टॉक कहाँ पे जाके अपना सर्किट तोड़ सकता है।
तो मुझे ऐसा लगता है अभी सात से आठ UPPER CIRCUIT लग सकते हैं अकॉर्डिंग इस डेटा के हिसाब से मैं बता रहा हूँ। हो सकता कल इसमें कुछ चेंजिंग्स हो जाएं तो फिर आप हम हमारे आस पे रह जाइएगा कि सात से आठ UPPER CIRCUIT लगेंगे, आप बैठे रहेंगे। इसीलिए मैंने सोचा कि डेली के बेसिस पे इस स्टॉक पे एक डेटा के हिसाब से तैयारी की जाए और स्टॉक को पता किया जाए कि कहाँ तक जा सकता। तो वीडियो मैं यहाँ पे एंड करूँगा इस स्टॉक के लिए। अभी अभी के डेटा के हिसाब से सात से आठ UPPER CIRCUIT, कल देखना होगा कि इस डेटा क्या कहता है, फिर मैं कल वीडियो के माध्यम से आऊँगा आपके पास। तो जिन लोगों को ये सीरीज एक तरीके से हम लोग स्टार्ट कर चुके हैं ALOK INDUSTRIES पे, तो ये सीरीज अगर अच्छा लग रहा होगा, अच्छा लगेगा तभी मैं कंटिन्यू करूँगा, आ, नहीं तो इस पर्टिकुलर वीडियो की सीरीज़ को मैं क्लोज़ कर दूंगा, कल से वीडियो नहीं बनाऊंगा। अगर आपको लगता है कि मुझे वीडियो बनाना चाहिए तो एक बार ज़रूर कमेंट कीजिएगा, मैं वीडियो कंपोज करूंगा आपके लिए। मेरा इसमें पर्सनल कोई भी बेनिफिट नहीं है ना मैं आपको ये चाहता हूँ, मैं ये चाहता हूँ कि आप मैक्सिमम ऊपर में जाके अपना माल काटें और नीचे फिर वेट करें नीचे आने का, और उसके बाद फिर नीचे पे बाइंग करें, क्योंकि मैंने नीचे पे बहुत नीचे के लेवल्स पे आपको बाइंग करवाया। बहुत सारे लोग कमेंट कर रहे थे सत्रह रुपये से सोलह रुपये तक, चौदह रुपये तक, बारह रुपये तक, इवन दस रुपये तक मैंने बाइंग के लिए मना किया था। आठ रुपये, सात रुपये, <coughs> छः रुपये तक मैंने तक मैंने मना किया था और इवन लास्ट में मैंने चार रुपये के आसपास में सबों को बाइंग करवाया। तो चलिए इस वीडियो पे इतना, वीडियो को लंबा नहीं करता हूँ। अगर आपको चाहिए ये सीरीज़ कंटिन्यू तो एक बार कमेंट कीजिए तभी, नहीं तो आ, मैं वीडियो कंपोज नहीं करूँगा इसके रिगार्डिंग। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे। Thank you.